Hi friends, welcome to Law Mate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं utilitarianism के बारे में और डिस्कस करेंगे व्यूज Jeremy Bentham के और John Stuart Mill के। हर वीडियो के नोट्स मैं आपको अपने Telegram channel law mate your legal guide पर प्रोवाइड कराती हूँ, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो प्लीज उसे जाकर ज्वाइन कर लीजिए। आई रिक्वेस्ट you guys कि आप लोग प्लीज मुझे ध्यान से सुनते रहिए and let's start. So utilitarianism एक साइकोलॉजिकल डॉक्ट्रीन पर बेस्ड है जिसका नाम है हेडोनिज्म, राइट? हेडोनिज्म कहता है कि हर इंसान को प्लेजर चाहिए, राइट? हर इंसान को प्लेजर चाहिए, उससे पेन नहीं चाहिए। हर इंसान पेन को अवॉइड करना चाहता है, जहां उसे दर्द होता है उस चीज को अवॉइड करना चाहता है, जहां उसे प्लेजर मिलता है वो उसे सीक करता है, उसे पाना चाहता है, राइट? अच्छा, पहले जो हेडोनिज्म था, पहले बहुत ज्यादा इगोइस्टिक था, ठीक है, बहुत ज्यादा इगोइस्टिक, इगोइस्टिक था पहले हेडोनिज्म। लेकिन लेटर जब बाद में वो और ज़्यादा डेवलप हुआ तो वो एक अल्ट्रुइस्टिक कॉन्सेप्ट बना। आगे आपको मैं बताऊंगी अल्ट्रुइस्टिक का मतलब क्या होता है, राइट? तो जो ये utilitarianism है ये अल्ट्रुइस्टिक हेडोनिज्म पर बेस्ड है। अल्ट्रुइस्टिक का मतलब होता है अनसेल्फिश, राइट? तो पहले हेडोनिज्म जो था वो बहुत ज़्यादा सेल्फिश था, बाद में वो अनसेल्फिश हुआ, अल्ट्रुइस्टिक कॉन्सेप्ट बना। तो जो utilitarianism है वो अनसेल्फिश हेडोनिज्म पर बेस्ड है, राइट? इसीलिए, इसीलिए कभी-कभी utilitarianism को हम अल्ट्रुइस्टिक या यूनिवर्सलिस्टिक, अल्ट्रुइस्टिक या यूनिवर्सलिस्टिक हेडोनिज्म भी कहते हैं, राइट? अब आगे बढ़ते हैं। utilitarianism एक सिग्निफिकेंट स्कूल ऑफ थॉट है, काफी इंपॉर्टेंट स्कूल ऑफ थॉट इसको माना जाता है, जो कि एथिकल थ्योरी पर बेस्ड है। मीनिंग एंड इंप्लीकेशंस डिस्कस करेंगे utilitarianism की, लेकिन उसके पहले मैं आपसे एक बात कह दूं, प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप, अभी तक आपने नहीं किया। बहुत मेहनत लगती है वीडियोस बनाने, तो वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करिएगा। सो अब हम डिस्कस करेंगे meaning and implications of utilitarianism. Implication का मतलब होता है कि इकोनॉमिक फील्ड में या, अ, कल्चरल की फील्ड में या पॉलिटिकल फील्ड में utilitarianism ने क्या रिजल्ट्स दिए हैं, राइट? कैसे अफेक्ट किया है इन सारी फील्ड्स को, वो भी देखेंगे साथ में। सो utilitarianism कहता है कि जो भी गुड है, जो भी अच्छा है, जो भी यूजफुल है, जो भी काम का है, राइट, सिर्फ उसी को हम रैशनली डिटरमिन कर सकते हैं, सिर्फ उसी के लिए हम कोई रीजन दे सकते हैं, राइट? जो भी अच्छा है, जो भी यूजफुल है, सिर्फ वही रीजन पर बेस्ड है, ऐसा कहना है utilitarianism का। मेन सपोर्टर्स कौन-कौन है इसके? Jeremy Bentham है सबसे बड़े, तो फिर है जेम्स मिल, फिर John Stuart Mill and others. Modern concept जो था utilitarianism का, वो किसने प्रोपाउंड किया? वो प्रोपाउंड किया डेविड ह्यूम ने, राइट? जो भी ट्रेडिशनल थिंकर्स थे वो थे Jeremy Bentham, जेम्स मिल और John Stuart Mill, ठीक है। कॉन्सेप्ट ऑफ डेविड ह्यूम, ठीक है, ये फॉलो किसने किया? ह्यूटसन ने एंड प्रीस्टली ने। उनको फॉलो किसने किया? ह्यूटसन ने और प्रीस्टली ने, राइट? अब आगे बढ़ते हैं।
ह्यूटसन, हटसन, मुझे नहीं पता मैं कैसे प्रोनाउंस कर रही हूँ, लेट्स कंटिन्यू, ठीक है। इन्होंने ये चीज दी, greatest happiness of the greatest number. ये जो कोट आप सुनते हो ना utilitarianism के बारे में, वो ह्यूटसन का ही दिया हुआ है। तो utilitarianism जैसा कि हेडोनिज्म पर बेस्ड है, तो इस, इसका भी यही मानना है, utilitarianism का भी यही मानना है कि man try to attain pleasure, उसे प्लेजर चाहिए तो प्लेजर की तरफ भागता है एंड पेन को अवॉइड करता है। सो लीगल फील्ड में utilitarianism के क्या इम्प्लीकेशंस है, लीगल फील्ड को कैसे अफेक्ट किया है utilitarianism ने, वो देखते हैं। तो इस लीगल कॉन्टेक्स्ट में utilitarianism ये कहता है कि man try to achieve happiness, इंसान जो है हैप्पीनेस को अचीव करने की कोशिश करता है, खुश रहने की कोशिश करता है, लेकिन जो उसके तरीके रहते हैं, ठीक है, जो उसके तरीके रहते हैं हैप्पीनेस को अचीव करने के, वो कॉन्ट्रेडिक्टरी हो सकते हैं, ठीक है, वो कॉन्ट्रेडिक्टरी हो सकते हैं। अब चोर को जरूरत है ताकि वो अपने घर में खिला पाए या वो खुद खा सके, इसलिए वो चोरी करता है दूसरे के यहाँ, राइट। तो ये हैप्पीनेस अचीव करने की कोशिश तो कर रहा है, राइट, लेकिन वो लीगली कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है चीजों को, लाइक ये चीज गलत है, लॉ में चोरी गलत है, है कि नहीं। तो इसीलिए लीगल कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें कि if man tries to achieve pleasure, ठीक है, if man tries to achieve pleasure it can be contradictory. अगर वो प्लेजर को अचीव करने की कोशिश करता है, हैप्पीनेस को अचीव करने की कोशिश करता है, तो वो लॉ के कहीं ना कहीं अगेंस्ट जाता है, है कि नहीं। ये utilitarianism का इम्प्लीकेशन है लीगल फील्ड में। इकोनॉमिक स्फीयर में इसके इम्प्लीकेशंस ये थे कि utilitarianism ने, इसके प्रोपाउंडर्स ने एक कॉन्ट्रडिक्टरी प्रिंसिपल दिया इकोनॉमिक फील्ड में, जो कि है natural harmony of interests, right. जो इंटरेस्ट्स प्रिवेल करते हैं इकोनॉमिक फील्ड में, वो नेचुरली, वो नेचुरली बैलेंस्ड रहेंगे, राइट, एक दूसरे को समझेंगे और नेचुरली बैलेंस्ड रहेंगे, नेचुरली, नेचुरल हार्मनी होगी उन इंटरेस्ट्स में, जो कि कभी पॉसिबल है ही नहीं। इंटरेस्ट्स आपस में कॉन्ट्रडिक्ट करते हैं, एक दूसरे के अगेंस्ट रहते ही रहते हैं इकोनॉमिक फील्ड में। पॉलिटिकल फील्ड में utilitarianism ने काफी हेल्प की है डेमोक्रेसी की। utilitarianism ने पॉलिटिकल फील्ड में ये कहा है कि हर गवर्नमेंट का गोल होना चाहिए maximum happiness of the maximum number, यानी गवर्नमेंट को कोशिश करनी चाहिए कि वो अपने ज्यादा से ज्यादा सिटीजन्स को खुश रख सके, उन्हें हैप्पीनेस प्रोवाइड कर सके। सो, हम कह सकते हैं कि utilitarianism का क्लोज रिलेशनशिप है लॉ के साथ, इकोनॉमिक्स के साथ, पॉलिटिक्स के साथ एंड साइकोलॉजी के साथ। कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या है utilitarianism के, वो डिस्कस करते हैं। So utilitarianism is based on pragmatism. Pragmatism का मतलब मैंने ब्रैकेट में लिखा है the theory that political problems, ठीक है, ये एक ऐसी थ्योरी है प्रैग्मेटिज्म जो कि कहती है कि पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हमें प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस लाने होंगे, राइट। आइडियोलॉजिकल या इमेजिनरी सॉल्यूशन से पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स नहीं सॉल्व होंगी, राइट। हमें प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस लेकर आने होंगे, ये कहती है प्रैग्मेटिज्म की थ्योरी, राइट। तो इसका मतलब है कि utilitarianism is based on practicality, right. वो एक प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट है, ना कि आइडियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट। utilitarianism का ऑब्जेक्ट है कि वो इंडिविजुअल का वेलफेयर प्रमोट करे, राइट, ज्यादा से ज्यादा उसका वेलफेयर करने की कोशिश करे स्टेट में। और ये कैसे होगा वेलफेयर? स्टेट लेजिस्लेशंस के थ्रू, या ठीक है, जो स्टेट लॉज बनाएगा उसके थ्रू इंडिविजुअल का वेलफेयर करने की कोशिश करता है utilitarianism. मैं आपको बता रही हूँ utilitarianism एक बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपको समझ में आएगा कि ये आज भी प्रिवेल करता है, आज भी इस चीज को आप फील कर सकते हो। सेकेंड पॉइंट है, सेकेंड फीचर है कि ये साइकोलॉजिकल हेडोनिज्म पर बेस्ड है और जो कि यही कहता है कि man always always tries to achieve pleasure and avoid pain. कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, law peeps is my Insta ID, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाके वहां पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो utilitarianism चाहता है कि पूरी सोसाइटी का वेलफेयर हो सके, इसीलिए वो कहता है स्टेट जो है वो एक एजेंसी है जो कि हैप्पीनेस का गोल अचीव करने में हेल्प करती है। दस स्टेट को एक वेलफेयर स्टेट ही होना चाहिए। मोरल वैल्यूज को बहुत ही हाई एस्टीम पर रखता है utilitarianism, एक हाई रिगार्ड पर रखता है उन्हें, राइट। क्यों ऐसा करता है कि मोरल वैल्यूज को इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस देता है utilitarianism? बिकॉज ये एथिकल थ्योरी पर भी बेस्ड है, राइट। ये कॉन्सेप्ट अगेंस्ट है लेजेसफेयर डॉक्ट्रीन के। लेजेसफेयर डॉक्ट्रीन क्या था? लेजेसफेयर डॉक्ट्रीन कहता था इकोनॉमिक स्फेयर में गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस कम से कम होनी चाहिए, स्टेट की इंटरफेरेंस कम से कम होनी चाहिए, राइट। तो एक तरीके से देखें तो लेजेसफेयर डॉक्ट्रीन कलेक्टिव इंटरेस्ट की बात नहीं करता है, कलेक्टिव इंटरेस्ट को इग्नोर करता है लेजेसफेयर डॉक्ट्रीन। इसी वजह से utilitarianism इसके अगेंस्ट है, क्योंकि utilitarianism कहता है maximum happiness of maximum number, यानी वो कलेक्टिव इंटरेस्ट की बात करता है, इस वजह से वो लेजेसफेयर डॉक्ट्रीन के अगेंस्ट है। utilitarianism कहता है कि गवर्नमेंट की इंटरफेरेंस होनी चाहिए प्रॉपर्टी के डोमेन में और बाकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज के डोमेन में, वो ये चीज मानता है। utilitarianism कहता है कि मैन और सोसाइटी इनसेपरेबल है। अगर मैन को अचीव करना है एक तरीके से हैप्पीनेस को, तो उसको स्टेट के अंदर रहकर ही अचीव करना होगा, बिकॉज वो उसका इंटीग्रल पार्ट बन गया है। सो utilitarianism का जैसे कि बहुत ज्यादा बिलीव है greatest happiness of the greatest number में, लेकिन इसे अचीव कैसे करेंगे? इसे अचीव करेंगे लोगों का मोरल डेवलपमेंट प्रमोट करके, ठीक है, उन्हें इकोनॉमिकली, कल्चरली और फिजिकली अपलिफ्ट करके, उन्हें उनका उत्थान करना होगा इकोनॉमिकली, कल्चरली और फिजिकली, राइट। जैसे जैसे लोग इन लेवल्स पर बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे वो खुश होते जाएंगे, वैसे वैसे वो और ज्यादा हैप्पी होते जाएंगे। गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी स्टेट में, ऐसा मानना utilitarianism का, राइट। बिकॉज स्टेट जो है वो इंडिविजुअल के रास्ते से हिंड्रेंसेस हटा, हटाता है, ठीक है, ऑब्स्टिकल्स हटाता है, तभी इंडिविजुअल खुद को ग्रो कर पाता है, डेवलप कर पाता है, राइट।
Jeremy Bentham का बहुत ज़्यादा फेथ था रिपब्लिक में, राइट? रिपब्लिक में वो बहुत ज़्यादा फेथ रखते थे और वो डेमोक्रेसी के बिलीवर थे। वो डेमोक्रेसी में उनको बहुत ज़्यादा विश्वास था, लोगों की सुप्रीमेसी में उनको बहुत ज़्यादा विश्वास था। इस कॉन्सेप्ट का मानना है कि जो प्लेजर है वो सिर्फ कुछ लोगों के पास सोसाइटी में नहीं रहना चाहिए। प्लेजर का मतलब बेसिकली हैप्पीनेस, राइट? हैप्पीनेस कुछ लोगों के पास सोसाइटी में नहीं रहनी चाहिए, वो सभी तक रीच करनी चाहिए, ग्रेटेस्ट नंबर के पास जानी चाहिए, ग्रेटेस्ट लोगों के पास, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास हैप्पीनेस होनी चाहिए, कुछ लोगों के पास सिर्फ हैप्पीनेस नहीं होनी चाहिए सोसाइटी में। इस कॉन्सेप्ट का मानना है state is not a natural institution, state एक नेचुरल इंस्टीट्यूशन नहीं है। स्टेट की ड्यूटी है कि वो सिटीजन्स के नेचुरल राइट्स को प्रोटेक्ट करे। इस कॉन्सेप्ट का मानना है एथिक्स और पॉलिटिक्स साथ में जुड़े हुए हैं, सिंथेसाइज्ड है, राइट, ये अलग-अलग नहीं है। और स्टेट को मोरल वैल्यूज को इग्नोर नहीं करना चाहिए, राइट। स्टेट मतलब पॉलिटिक्स और मोरल वैल्यूज यानी कि एथिक्स, ठीक है, ये दोनों जुड़े हुए हैं, इसीलिए स्टेट को मोरल वैल्यूज को इग्नोर नहीं करना चाहिए। यूटिलिटेरियन थिंकर्स का मानना है state is means to an end, मतलब कि स्टेट एक जरिया है, एक मीन्स है जिसके थ्रू आप अपने एंड गोल को अचीव कर सकते हो, राइट। इसीलिए इंडिविजुअल्स जो कि उनका एंड गोल है हैप्पीनेस, ठीक है, उनका एंड गोल है हैप्पीनेस जो कि वो स्टेट के थ्रू अचीव करने की कोशिश करते हैं। सो, यहाँ पर हम कह सकते हैं utilitarianism हेडोनिस्टिक था, ठीक है, प्रैग्मेटिक था और रिवॉल्यूशनरी था, राइट। ये कहता था कि किसी भी चीज के एक्शंस को अगर आपको जज करना है तो उसकी यूटिलिटी पर जज, जज करना चाहिए, राइट। यूटिलिटी मतलब यूजफुलनेस, तो किसी भी एक्शन को अगर आपको जज करना है तो उसकी यूजफुलनेस के बेसिस पर जज करिए। नेक्स्ट टॉपिक है यूटिलिटेरियन थिंकर्स, ठीक है, यूटिलिटेरियन थिंकर्स की अब हम बात करेंगे। इसके सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट थिंकर्स है Jeremy Bentham and John Stuart Mill, ठीक है, सबसे स्ट्रॉन्ग पिलर्स है utilitarianism के। फिर है डेविड ह्यूम जिन्होंने मॉडर्न कॉन्सेप्ट दिया था utilitarianism का। फर्स्ट है Jeremy Bentham, इन्होंने फाउंडेशन रखी यूटिलिटेरियन स्कूल ऑफ थिंकिंग की। अब Jeremy Bentham की फिलोसफी का एक की नोट, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट हम डिस्कस करेंगे यहाँ पर। नेचर ने इंसान को दो सॉवरेन मास्टर्स दिए, राइट। नेचर ने, प्रकृति ने हमें दो सॉवरेन मास्टर्स के कंट्रोल में रखा है। पहला है पेन, दूसरा है प्लेजर, राइट। पेन को हम अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, प्लेजर के पास हम जाने की कोशिश करते हैं, उसे ज्यादा से ज्यादा अचीव करने की कोशिश करते हैं। पेन और प्लेजर हमें कंट्रोल करते हैं जो कुछ भी हम करते हैं, यानी जो भी हम कुछ करने जाते हैं हमारे एक्शंस में पेन और प्लेजर हमें गवर्न करते हैं, हमें कंट्रोल करते हैं। हम जो कुछ भी बोलते हैं वहां भी पेन और प्लेजर हमें गवर्न करते हैं। हम जो कुछ भी सोचते हैं वहां भी हमें पेन और प्लेजर गवर्न करते हैं। यानी अगर मैं किसी सोच से तकलीफ हो रही है तो हम उस सोच को भी अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, जिस सोच से हमें खुशी मिल रही है उस चीज को हम पाने की कोशिश करते हैं, राइट। देखो इस कॉन्सेप्ट को, देखो इंसान की बिल्कुल थिंकिंग को इस कॉन्सेप्ट ने टच किया है, कितना ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है ये।
आगे जाके इस कॉन्सेप्ट को डिस्क्राइब किया गया है greatest happiness of the greatest number. Jeremy Bentham community का वेलफेयर चाहते थे, राइट। उनका कहना था इस प्रिंसिपल को लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स में अप्लाई करना चाहिए, ठीक है। एक तरीके से ये मानते थे गवर्नमेंट का गोल होता है, गवर्नमेंट इसीलिए एग्जिस्ट करती है ताकि जो उनके अंडर में लोग रह रहे हैं, जो कि पब्लिक है, उनकी हैप्पीनेस को गवर्नमेंट प्रमोट कर सके, इसीलिए गवर्नमेंट एक तरीके से एग्जिस्ट करती है। मेन जो है अथॉरिटी को ओबे करता है, रूल्स को मानता है, ऑर्डर्स को मानता है because of the habit of obedience. उसकी आदत है ओबीडियंट होने की, राइट। उसको आदत पड़ चुकी है अथॉरिटी की बात मानने की, इसीलिए वो अथॉरिटी को ओबे करता है। इन्होंने लेजिस्लेशन की फील्ड में बहुत ही ब-, अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया और ये चीज़ मैं भी मानती हूँ, आगे आपको बताऊंगी भी कैसे कि, और इनका ऑब्जेक्टिव था, एक तरीके से ये मानते थे लेजिस्लेशन का जो ऑब्जेक्टिव है वो लोगों को खुश करना है, राइट, उनका गुड प्रमोट करना है ताकि वो और ज्यादा डेवलप कर सके। इन्होंने बहुत सारे रिफॉर्म सजेस्ट किए, राइट, राइट। क्या क्या एग्जाम्पल है? Humanisation of criminal law of that time. उस वक्त जो क्रिमिनल लॉ था, उस वक्त जो पनिशमेंट्स दी जाती थी तो बहुत ज़्यादा भयानक रहती थी, हाथ कटवा दिए जाते थे और एक तरीके से बहुत डेंजरस पनिशमेंट्स, राइट, बहुत ज़्यादा डेंजरस पनिशमेंट्स। तो उन्होंने कहा ह्यूमनाइजेशन ऑफ क्रिमिनल लॉ, थोड़ा सा ना इंसानियत दिखाओ क्रिमिनल लॉ में भी, अगर आप किसी को पनिश कर रहे हो उसमें भी थोड़ी बहुत इंसानियत होनी चाहिए, ये इन्होंने कहा था उस वक्त के क्रिमिनल लॉ सिस्टम के लिए, right. Improvement of prisons and prison management, ये अभी भी नहीं हो पाया है इंडिया में, इमेजिन ये उस वक्त सजेस्ट किया गया था, improvement of prisons and prison management, right. जो जेल का सिस्टम है उसे इंप्रूव करो, जो जेल का मैनेजमेंट है उसे इंप्रूव करो क्योंकि जरूरत है, एंड ये अभी भी इतना अच्छे से नहीं हो पाया है, ठीक है। Utilisation of able bodied paupers, हम किसी भिखारी को जो हट्टा कट्टा होता है उसको देख के नहीं कहते अरे यार पैसा नहीं कमा रहे हो तुम, यहाँ पे पैसा आके मांग रहे हो, इतना अच्छा हट्टा कट्टा शरीर है तुम्हारा, तो वही ये भी कह रहे थे। ये कह रहे थे जो एबल बॉडीड पॉपर्स हैं, ठीक है, जो गरीब हैं, उनके पास, जिनके पास ताकत भी है फिर भी उनके पास पैसा नहीं है, तो उनको मेहनत करनी चाहिए, उनका यूटिलाइजेशन होना चाहिए, स्टेट को कोशिश करनी चाहिए वो उनको भी यूटिलाइज करें कहीं ना कहीं, क्योंकि उनके पास ताकत है, शरीर है उनके पास, right. Scheme of national education, इन्होंने कहा था कि स्कीम ऑफ नेशनल एजुकेशन आनी चाहिए, राइट। इन्होंने कहा था जो एक पुअर बच्चे हैं, ठीक है, जिनके पास पैसा नहीं है, उनको एक तरीके से पढ़ाना चाहिए, ठीक है, उनको एक तरीके से पढ़ाना चाहिए, जो गरीब बच्चे हैं उनको अच्छी एजुकेशन मिलनी चाहिए स्टेट की तरफ से। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ उन्होंने कहा, कही कि जो गवर्नमेंट लॉयर्स होते हैं, राइट, ये गवर्नमेंट लॉयर्स बनाने जाने चाहिए, बनाए जाने चाहिए। इन्होंने कहा था कि जो गरीब लोग हैं, ठीक है, जो अफोर्ड नहीं कर सकते एक अच्छा लॉयर, तो गवर्नमेंट को कोशिश करनी चाहिए कि वो अपनी तरफ से उन्हें लॉयर प्रोवाइड करे, जो कि होता है पब्लिक प्रोसिक्यूशन, गरीब लोगों के लिए भी लॉयर्स होने चाहिए जो कि स्टेट को प्रोवाइड करने चाहिए, ठीक है। और अब देख सकते हो उसे बहुत सारे रिफॉर्म्स, अब आप पढ़ो, पढ़ते जाओगे और अगर आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा इसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिफॉर्म्स दिए हैं जो कि काफ़ी सारे you know countries ने अपने, अ, लॉज में इम्प्लीमेंट किए हैं, ठीक है। ये आपको देखने को मिलेंगे और इंडिया उन कंट्रीज में से एक है जिन्होंने Jeremy Bentham के काफ़ी सारे रिफॉर्म्स को कंसिडर किया है। काफ़ी सारे काइंड्स ऑफ प्लेजर्स की इन्होंने बात की है, जैसे कि sense, wealth, skill, power, imagination, association etcetera. ये सारे प्लेजर्स हैं इनके अकॉर्डिंग। पेन्स की भी बात की है, जैसे कि awkwardness, expectation, bad reputation, memory. Memory मतलब कि कभी-कभी कुछ दुख भरा याद नहीं आ जाता है तो वो भी एक तरीके से पेन ही है, तो उसको भी इन्होंने पेन की कैटेगरी में डाला है etcetera. He is an opponent of tyranny and justice. Tyranny और इनजस्टिस को बहुत ही ज्यादा ये अगेंस्ट थे उन चीजों के, राइट, जस्ट इनजस्टिस और टायरनी के। इनका मानना था तो ड्यूरेशन होती है या इंटेंसिटी होती है, ठीक है, जो ड्यूरेशन होती है, जो इंटेंसिटी होती है प्लेजर की, वो डिफरेंट हो सकती है, ठीक है। मतलब कोई प्लेजर कितने वक्त तक र-, रुकता है या वो कितना इंटेंस होता है, ये चीज़ डिफर कर सकती है, ये चीज़ डिफरेंट हो सकती है, लेकिन हर तरीके के प्लेजर की क्वालिटी एक ही रहती है, उसकी क्वालिटी सेम रहती है, राइट। मतलब आप ऐसा नहीं कह सकते कि कोई प्लेजर बहुत अच्छा है, कोई प्लेजर बहुत बुरा है, ऐसा नहीं कह सकते, सारे प्लेजर्स की क्वालिटी एक ही रहती है, राइट। इन्होंने चार डिफरेंट सैंक्शंस भी प्रोवाइड किए, मतलब सैंक्शंस मतलब पनिशमेंट, चार डिफरेंट पनिशमेंट भी दिए हैं रिगार्डिंग पेन एंड प्लेजर। इस चीज के रिगार्डिंग चार डिफरेंट पनिशमेंट्स भी हैं, चार डिफरेंट सैंक्शंस भी हैं। पहला नेचुरल सैंक्शन, ठीक है, which is given by nature in the course of time. Natural sanction क्या है? ये हमें नेचर देता है, नेचुरल पनिशमेंट हमें नेचर देता है, जैसे जब वो टाइम आता है तब हमें ये पनिशमेंट मिलती है नेचर की तरफ से। मोरल सैंक्शन, ठीक है, which a person receives due to ill will. अगर हम कुछ गलत किसी के लिए सोचते हैं तो हमें मोरल सैंक्शन मिलता है। पब्लिक सैंक्शन, जब हम लीगल सिस्टम के अगेंस्ट जाते हैं एक तरीके से, तब हमें लीगल सैंक्शन मिलता है। रिलीजियस सैंक्शन, जो कि अगर हम किसी रिलीजन, रिलीजन के, अ, you know, practice को वायलेट करते हैं, रिलीजियस रूल्स को वायलेट करते हैं, तो हमें रिलीजियस डॉक्ट्रीन से निकलता हुआ एक रिलीजियस सैंक्शन मिलता है। ये इन्हीं की वजह से हुआ था कि जो बिल ऑफ राइट्स है वो इंग्लैंड में पास हुआ था। बिल ऑफ राइट्स क्या था? Basic civil rights, right. Bill of rights का मतलब होता है बेसिक सिविल राइट्स जो इंडिविजुअल्स को इंग्लैंड में मिले हुए हैं। तो बिल ऑफ राइट्स इन्हीं की वजह से, Jeremy Bentham जी की वजह से ही इंग्लैंड में पास हो सका था। Political science में इनका कंट्रीब्यूशन ये रहा है कि इन्होंने क्रिटिकल मेथड ऑफ इन्वेस्टिगेशन, एक तरीके से अपनी क्रिटिकल थिंकिंग का यूज किया है गवर्नमेंट की प्रॉब्लम्स को समझने के लिए और एडमिनिस्ट्रेशन की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे, इसके कान खोल से सुनो इस चीज को, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ही नेवर प्रीच्ड रिवॉल्यूशन।
ये कभी रेवोल्यूशन नहीं बोलते थे होना चाहिए कि रेवोल्यूशन होना चाहिए। मार्क्सिज्म क्या कहते थे, कार्ल मार्क्स ने क्या किया था, उन्होंने कहा था ना कि रेवोल्यूशन होना चाहिए, वायलेंट रेवोल्यूशन होना चाहिए, कैपिटलिस्ट को हमें भगाना है। इन्होंने ये नहीं कहा, ठीक है, इन्होंने रेवोल्यूशन की बात नहीं की, इन्होंने रिफॉर्म सजेस्ट किए। इन्होंने कहा कि ये ये चेंजेस लेकर आओ, रेवोल्यूशन मत करो, ये ये चेंजेस लेकर आओ ताकि सोसाइटी और अच्छे से इंप्रूव हो सके, राइट। तो ये रेवोल्यूशनरी नहीं थे, इनके रिफॉर्मेटरी थे, राइट। रेवोल्यूशनरी नहीं थे, रिफॉर्मेटरी थे, रिफॉर्म्स बहुत ज्यादा सजेस्ट किए। ये चाहते थे कि पूरा लीगल सिस्टम रिफॉर्म होना चाहिए, ठीक है। हमारे नेक्स्ट यूटिलिटेरियन थिंकर है John Stuart Mill. John Stuart Mill के फादर का नाम था जेम्स मिल। जेम्स मिल बहुत ही ज्यादा डिवोटेड फॉलोअर थे Jeremy Bentham के। अभी बहुत ज्यादा डिवोटेड फॉलोअर थे Jeremy Bentham के, तो इन्होंने अपने बेटे John Stuart Mill को भी काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस किया था utilitarianism से, राइट। इन्होंने इन पर भी बहुत ज्यादा असर डाला था utilitarianism का। सो स्टार्टिंग में John Stuart Mill ने काफी ज्यादा you know बहुत ही इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स सजेस्ट किए इस थ्योरी में। utilitarianism ने काफी ज्यादा चेंजेस सजेस्ट किए स्टुअर्ट मिल ने, लेकिन आगे जाके ये एक इंडिविजुअलिस्टिक थिंकर बन गए। इनका मानना था कि प्लेजर जो है वो क्वांटिटी और क्वालिटी में डिफर करता है। अब याद करो Jeremy Bentham ने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि प्लेजर की क्वालिटी एक ही रहती है, ठीक है, उसकी क्वांटिटी अलग-अलग हो सकती है, उसकी ड्यूरेशन अलग-अलग हो सकती है, लेकिन उसकी क्वालिटी एक रहती है, हर प्लेजर की क्वालिटी एक रहती है। इन्होंने कहा नहीं, उसकी क्वांटिटी भी डिफर करती है, उसकी क्वालिटी भी डिफर करती है। आपको साइड बाय साइड कंपैरिजन करना होगा इनके व्यूज में और Jeremy Bentham के व्यूज में, ठीक है, तभी समझ में आएँगे चेंजेस क्या सजेस्ट किए हैं। फिर उन्हें, इन्होंने कहा, इन्होंने कहा कि एक तरीके से सेल्फ इंटरेस्ट, ठीक है, और कलेक्टिव इंटरेस्ट में जो डिफरेंस है उसे नैरो डाउन किया, ठीक है, उसे कम किया। कलेक्टिव इंटरेस्ट और सेल्फ इंटरेस्ट में जो डिफरेंस है उसे कम किया स्टुअर्ट मिल ने। एक बहुत अच्छा पॉइंट जो मुझे खुद बहुत अच्छा लगा, इन्होंने कहा कि एक अच्छी जिंदगी चाहिए या एक प्लेजर से भरी जिंदगी चाहिए, क्या चाहिए, राइट। एक, एक गुड लाइफ जरूरी है, एक अच्छे कॉज को डिवोटेड लाइफ जरूरी है, या एक प्लेजर को डिवोटेड लाइफ जरूरी है। ऑब्वियसली बेंथम ने कहा था ना कि हमें प्लेजर ज्यादा जरूरी है, राइट, प्लेजर को डिवोटेड लाइफ एक ज्यादा जरूरी है। इन्होंने कहा नहीं, एक अच्छी जिंदगी जरूरी है या एक प्लेजरफुल जिंदगी जरूरी है, राइट। क्योंकि इनका मानना था जो मोरल वैल्यूज है, ठीक है, जो मोरल वैल्यूज है वो प्लेजर के बहुत ऊपर है, वो हैप्पीनेस के बहुत ज्यादा ऊपर है, राइट। मिल ने तीन तरीके की फ्रीडम्स में अपना इंटरेस्ट शो किया है। पहला फ्रीडम ऑफ थॉट, ठीक है, liberty of thought, liberty of expression and liberty of action.
लिबर्टी पर तब तक रेस्ट्रिक्शंस नहीं लगाने चाहिए मिल के अकॉर्डिंग जब तक वो पब्लिक ऑर्डर को खराब नहीं कर रही है। अगर पब्लिक ऑर्डर के अगेंस्ट है तब रेस्ट्रिक्शंस लगाओ, अदरवाइज लिबर्टी पर बिल्कुल भी रेस्ट्रिक्शंस नहीं लगाने चाहिए अकॉर्डिंग टू मिल। ये डेमोक्रेसी के फेवर में नहीं थे। क्यों नहीं थे वो देखते हैं। बिकॉज इनका मानना था जो डेमोक्रेसी है, ठीक है, वो एक तरीके से इंसान की इंडिविजुअलिटी को खत्म कर देती है, ठीक है, और इंसान को कहती है कि एक सिंगल पैटर्न के अकॉर्डिंग चलते रहो। डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? Rule of people, right, rule of people, लोगों की कॉमन थिंकिंग मतलब, राइट, उसके अकॉर्डिंग काम होना, लोगों की कॉमन थिंकिंग के अकॉर्डिंग काम होना। तो अगर मेरी थिंकिंग उनसे अलग है तो मैं कहाँ जाऊंगी, राइट, मुझे भी उन्हीं के तरीके से सोचना पड़ेगा जो मेजॉरिटी सोच रही है, मैं कहाँ जाऊंगी आखिर, है कि नहीं। तो वही इनका कहना था कि इंडिविजुअलिटी जो रहती है ना उसे खत्म कर देती है डेमोक्रेसी, कि इंडिविजुअल की अलग से जो थिंकिंग रहती है, डिफरेंट थिंकिंग रहती है, उसे मार देती है डेमोक्रेसी, और कहती है एक सिंगल पैटर्न के अकॉर्डिंग लोगों को चलते रहना चाहिए। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि डेमोक्रेसी हाँ लोगों को खुश नहीं कर सकती, लेकिन उन्हें बेटर बना देती है। डेमोक्रेसी हर कंडीशन के लिए, हर तरह के लोगों के लिए सूटेबल नहीं होती है। ये वुमेन के राइट्स की बात करते थे, राइट, ये बहुत ज्यादा एक स्ट्रॉन्ग चैंपियन थे वुमेन राइट्स के लिए। इनका मानना था जो एक तरीके से मेल और फीमेल में डिफरेंसेस है वो फंडामेंटल और इनएविटेबल नहीं है, फंडामेंटल और इनएविटेबल नहीं है, मतलब इनके, इनके बिना भी हम जी सकते हैं, ठीक है ना। फंडामेंटल यानी कि बेसिक, इनएविटेबल मतलब कि जिसे इग्नोर ना किया जा सके, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी हो, ठीक है, जिसे आप हटा नहीं सकते हो। तो ऐसा तो नहीं है, ठीक है, मेल और फीमेल के डिफरेंसेस को हम हटा सकते हैं, राइट, उनके बिना भी सोसाइटी चल सकती है। इसीलिए इन्होंने कहा कि ये चीजें फंडामेंटल और इनएविटेबल नहीं है। ये मानते थे कि ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक तरीके से जो माइनॉरिटीज है वो एडिक्वेटली रिप्रेजेंट नहीं की जाती है, राइट, उन्हें एडिक्वेटली रिप्रेजेंट नहीं किया जा रहा है ब्रिटिश पार्लियामेंट में। इसीलिए इन्होंने एक तरीके से सिस्टम निकाला प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का, जो आप पढ़ते नहीं हो proportional representation by single transferable vote, वो क्या है, वो इन्होंने ही सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था, राइट। आप पढ़ते होगे ये चीज, आपने कहीं ना कहीं जरूर पढ़ी होगी, proportional representation by single transferable vote, वो सिस्टम John Stuart Mill ने ही इंट्रोड्यूस किया था ब्रिटिश पार्लियामेंट में, क्योंकि minorities were not adequately represented, minorities को सही से जगह नहीं मिल रही थी ब्रिटिश पार्लियामेंट में। He favoured universal suffrage for all tax payers, यानी जितने भी टैक्स पेयर्स हैं उनको एक तरीके से वोटिंग राइट्स मिलने चाहिए, ठीक है। Plurality of votes for men of superior intellect and higher character, ये मानते थे उन लोगों को ज्यादा वोट्स मिलने के चांसेस मिलने चाहिए, ठीक है।
उन लोगों को ज्यादा वोट्स देने के चांसेस मिलने चाहिए जो लोग सुपीरियर इंटेलेक्ट के, जिनके पास बुद्धि है अच्छी खासी और जिनका कैरेक्टर बहुत ज्यादा अच्छा है, ठीक है। जिस इंसान के पास बहुत ज्यादा इंटेलेक्ट है, बुद्धि है, ठीक है, और जिसका कैरेक्टर बहुत अच्छा है, उसको वोट मिलने का चांस, वोट देने का चांस सॉरी मिलना चाहिए, राइट। इन्होंने पब्लिक सर्विसेज के लिए ओपन कंपटीशन को फेवर किया, राइट। इन्होंने कहा कि पब्लिक सर्विसेज के लिए, पब्लिक ऑफिसेज के लिए ओपन कॉम्पिटिशन्स होने चाहिए। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे जो कि आपको इंडियन लीगल सिस्टम में, इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन में भी आपको देखने को मिलता है। पार्लियामेंट का काम तो है गवर्नमेंट के बिजनेस को कंट्रोल करना, बट उसके बिजनेस को एक्चुअली करना ये पार्लियामेंट का काम नहीं है, राइट। पार्लियामेंट का काम है कि वो पॉलिसी लाइंस लेट डाउन कर दे, general policy lines laid down कर दे, ठीक है, कि पॉलिसी क्या क्या होनी चाहिए, ऐसी ऐसी होनी चाहिए, ये ये पॉलिसी में होना चाहिए, जनरली बता दो, ठीक है ना। पार्लियामेंट का काम है जनरली बता दो पॉलिसी में क्या होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल एग्जीक्यूशन, एक्चुअल में पॉलिसी क्या होगी, राइट, उसमें क्या क्या चीजें इंक्लूड होंगी, एक्चुअल में क्या क्या एक पॉइंट होगा, छोटी छोटी डिटेल, उसको एग्जीक्यूट कैसे किया जाएगा, उसको इंप्लीमेंट कैसे किया जाएगा, ये काम एडमिनिस्ट्रेटर्स पर छोड़ दो। एडमिनिस्ट्रेटर्स मतलब आईएएस ऑफिसर्स, आईएफएस ऑफिसर्स, ये काम इनके ऊपर छोड़ दो, राइट। तो मतलब पार्लियामेंट का काम है स्केलेटन बनाना, ठीक है, स्केलेटन ढांचा हमें दे दो, ठीक है, उस पर जो मास्क लगाना है, जो आईज कैसी होंगी, हेयर कैसे होंगे, ठीक है, पॉलिसी दिखेगी कैसे, ये सब काम एडमिनिस्ट्रेटर्स पर छोड़ दो। यही चीज इंडिया में होती है, राइट, इसीलिए ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कहते थे कि जो स्टेट कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड करता है वो सब तक पहुंचनी चाहिए। इकोनॉमिक फील्ड में ये सोशलिज्म को फेवर करते थे, राइट। सोशलिज्म का मतलब क्या है? Common ownership of the means of production, मतलब जो मींस ऑफ प्रोडक्शन है उन्हें सोसाइटी ओन करती है, राइट। तो ये उसके फेवर में थे, राइट, सोशलिस्टिक आइडियल के फेवर में थे। सोशल एक्टिविटीज क्या होती है? सोशल एक्टिविटीज सोसाइटी में वो होती है जहां इंडिविजुअल्स एक दूसरे से इंटरैक्ट करते हैं। ऐसी एक्टिविटीज जो इंडिविजुअल्स को एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में लाती हैं, राइट, और इंडिविजुअल्स को स्टेट से भी कनेक्ट करती हैं, ऐसी एक्टिविटीज को हम सोशल एक्टिविटीज कहते हैं, राइट। इसलिए स्टेट का अधिकार है कि वो ऐसे एक्टिविटीज में इंटरफेयर कर सकता है, राइट। स्टेट का अधिकार है कि वो सोशल एक्टिविटीज में इंटरफेयर कर सकता है। मिल ने सोशल एक्टिविटीज को भी क्लासिफाई किया है। पहली है activities which clearly harm others, वो एक्टिविटीज जो दूसरों को हार्म पहुंचाती हैं, जैसे किसी का खून कर देना, right. Activities which clearly benefit others, ऐसी एक्टिविटीज जो दूसरों का बेनिफिट करती हैं, किसी की हेल्प कर देना, डोनेशन कर देना, चैरिटी कर देना, राइट, कुछ ऐसी हेल्प करना जो दूसरों का बेनिफिट हो जिससे।
तीसरी वो सोशल एक्टिविटीज, ठीक है, जिससे दूसरों का बेनिफिट तो होगा, ठीक है, जिससे दूसरों का भला तो होगा, लेकिन उसको करना ना करना इंडिविजुअल के ऊपर है, ठीक है। ऐसी कौन सी एक्टिविटीज हैं? इसका एग्जाम्पल है चैरिटी, ठीक है। चैरिटी से या डोनेशन से दूसरों का भला तो होगा, लेकिन चैरिटी करनी है या नहीं करनी है ये मेरे ऊपर है, right. Finally guys, let's quickly conclude this topic and इसके नोट्स मैं Telegram Channel पर अपलोड कर दूंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लो। सो प्लेजर जो है वो काफी इंडिविजुअलिस्टिक चीज होती है, ठीक है, हैप्पीनेस जो है काफी इंडिविजुअलिस्टिक चीज होती है, राइट। लेकिन यूटिलिटेरियंस ने कहा है कि वो एक यूनिवर्सल एक्सपीरियंस है, ठीक है, तो जो कि काफी ज्यादा मीनिंगलेस हो जाता है। utilitarianism की वैल्यू आज भी बहुत ज्यादा है, ठीक है, वो आज भी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है सोसाइटी की, अगर उसे लिटरली इंटरप्रेट ना किया जाए, ठीक है, जैसे उसे लिख दिया गया है वैसे इंटरप्रेट मत करो, जिसने उसे लिखा है, जिसके व्यूज हैं, उसकी सोच के हिसाब से अगर आप इस चीज को इंटरप्रेट करोगे, स्पिरिट को अगर आप इंटरप्रेट करोगे utilitarianism की, तो आपको ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। जो लिख दिया गया है उसे वैसे ही मत समझो, जिसने लिखा है उसकी इंटेंट को समझो, उसकी इंटेंशन को समझो। इस कॉन्सेप्ट को और ज्यादा मॉडिफाई किया जा सकता है ताकि और ज्यादा प्रैक्टिकल बन सके और एप्लीकेबल हो सके प्रेजेंट डे सोसाइटी में, ठीक है। आज की सोसाइटी के हिसाब से इसको मॉडिफाई किया जा सकता है और इसको और ज्यादा प्रैक्टिकल बनाया जा सकता है अप्लाई करने के लिए। So thank you so much for watching this video friends, and we'll meet soon in the next video. Good luck.